वगत है आपके अपने यूट्यूब चैनल रिविजन हब में तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं दिलिप जी दिलिप कुमार साथ जो जिसका आज निधन हो गया उन्हीं के बारे में कुछ इंपोर्टेंट फेक्ट जो आने वाले एक्जाम के लिए काफी ज़्यादा इंपोर कुछ खान और उन्हें ट्रेजडी किंग के नाम से भी जाना जाता था उसकी मिर्ट्यू देख लेंगे तो उसकी मिर्ट्यू साथ चुलाए 2021 को मुंबई में हुआ और उसकी माता का नाम आईसा बेगम पापा का नाम लाला गुलाम और पतनी साहरा बानो और आस्मा रह्मा ठीक है उसकी दो पतनी थी शाहरावानो और आस्मा रह्मान अब देख लेते हैं उनके पुस्थक दिलिप कुमार साब की बायोग्राफिक का नाम क्या है The Substance and the Shadow ठीक है उसकी अन्य पुस्तके देख लेंगे अन्य पुस्तकों में एक पुस्तक है वजूद और परचाई दूसरी कहनों कौन सी है सिखर का सफर ये इनकी पुस्तके है ठीक है और कुछ देख लेते हैं दिलिप कुमार साब के पहले फिल्म कौन थी ज्वार भाटा जो की 1944 में रिलीज हुई थी और फिल्म के निर्देशा कौन थे अमे चक्रवर्ती ठीक है और दिलिप कुमार साब के अंतिम फिल्म कौन सी थी किला जो की 1998 में में रिलीज हुई थी उसे और कुछ देख लेते हैं उनकी कुछ उपलब्दियां देख लेते हैं दिलिप कुमार जी की कुछ उपलब्दियां 1991 में पदम भूसन से सम्मानित किया गया चनागरिक सम्मान निसाने पाकिस्तान से भी सम्मानित किया गया ठीक है तो एक्जाम में दिलिप कुमार साब से इससे बाहर कोश्चन नहीं आएगा ठीक है तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आएगा तो आप वीडियो को लाइक और चैनल को सस्क्राइब जरूर किजिएगा धन्यवाद